पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, मेरा नाम अभिजीत है, आप News4Nation देख रहे हैं। हाजिर हैं हम रोज की तरह मौसम अपडेट लेकर, वेदर अपडेट लेकर। कैसा रहेगा आपके शहर का मौसम और कैसा रहेगा आज bihar का मौसम, आपको बता दें दाना तूफान का असर bihar में देखने को मिला और bihar के कई जिलों में जो है तेज बारिश के साथ ठंडी हवाएं चली, जिसके बाद जो है bihar के तापमान में जो है 3 से 7 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट आई। bihar के लोगों को उमस भरी गर्मी से जो है राहत मिली है। अब ऐसे में क्या कहता है मौसम विभाग, आइए आपको हम बताते हैं इस वीडियो में। bihar में दाना तूफान का असर देखने को मिल रहा है। चक्रवात के कारण तापमान में 3 से 7 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की गई। ठंडी और नमी वाली हवाओं के कारण राज्य के कई हिस्से में बारिश भी हुई, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली। मौसम विभाग के मुताबिक यह बदलाव दाना तूफान की वजह से आया और इसका असर अभी कुछ दिन रहने की और उम्मीद है। दाना तूफान के कारण bihar के पूर्वी, दक्षिणी पूर्वी और मध्य भागों में सामान्य से लेकर मध्यम बारिश देखने को मिली। आईएमडी के अनुसार आज 26 अक्टूबर को भी बारिश होने की संभावना है। हवा में नमी और ठंडक होने के कारण तापमान में काफी गिरावट आई है, जिससे लोगों को लंबे समय से पड़ रही गर्मी से राहत मिली। शुक्रवार को तो लोगों को पंखे और एसी तक बंद करने पड़ गए। आईएमडी का कहना है कि तूफान का असर आज भी बना रहेगा। आईएमडी की रिपोर्ट के अनुसार आज भी राज्य के आंशिक भागों में बादल छाए रहेंगे। झारखंड और बंगाल से सटे इलाके में कुछ दिन तक हल्की बारिश होने का अनुमान है। इस दौरान हवा की गति 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से रहने वाली है। शुक्रवार को patna में सामान्य से 4 डिग्री कम हो गया तापमान। गया में 5.4 डिग्री, भागलपुर में 6 डिग्री और पूर्णिया में 7.7 डिग्री सेल्सियस तक कम तापमान दर्ज किया गया। गुरुवार को देर रात के बाद शुक्रवार तक विशेष रूप से पूर्णिया, मधेपुरा, कटिहार, patna, खगड़िया और भागलपुर जिले में कुछ एक जगहों पर बारिश दर्ज की गई। दाना तूफान के कारण bihar के कई जिलों में जो है कल बारिश देखने को मिली। bihar में भी दाना तूफान का असर देखने को मिला। हालांकि मौसम विभाग के मुताबिक कहा जा रहा है कि bihar में आज भी जो है कई जिलों में बारिश होंगी। कहा जा रहा है कि 20 से 30 किलोमीटर के प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेगी, जिसके कारण कहा जा रहा है कि bihar के तापमान में और भी गिरावट दर्ज की गई। हालांकि मौसम ने करवट ली और सुबह और शाम लोगों को जो है ठंड का एहसास होने लगा। वैसे में कहा जा रहा है कि लोगों को जो है गर्मी से भी राहत मिली है। लोग एसी, कूलर, फ्रिज, पंखे बंद कर दिए हैं। दाना तूफान को लेकर जो है bihar में हाई अलर्ट जारी किया गया था, लेकिन bihar के कई जिलों में बारिश हुई। ज्यादातर झारखंड से सटे जिलों में जो है बारिश हुई। हालांकि कहा जा रहा है कि bihar में, अ, जो है तेज हवाओं के साथ आज भी बारिश होने की संभावना है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।